हेलो फ्रेंड्स, मैं नितेश कुमार आपका आपके यूट्यूब चैनल INVEST FOREVER में एक बार फिर से स्वागत करता हूँ। काफ़ी दिनों से, तीन दिन से मैं शायद वीडियो नहीं बना रहा हूँ और आज पहली वीडियो यहाँ पर आ रही है आफ्टर थ्री डेज। और अगर हम यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर मैं कुछ चीज़ें आपको दिखाना चाहता हूँ। आज हम बात मार्केट से रिलेटेड ही करेंगे। आगे चल के हम आगे वीडियो में हम काफ़ी सारे स्टॉक्स स्पेसिफिक सब चीज़ से रिलेटेड बातें करेंगे, बट इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मार्केट से रिलेटेड। देखिए यहाँ पर ये स्टॉक्स की लिस्ट है, ओके, जहाँ पर पेनी स्टॉक्स को छोड़ के बाकी सारे स्टॉक्स यहाँ पर गिरते हुए नजर आए हैं। यहाँ पर आप देखोगे ये इन ये सारे के सारे स्टॉक्स हैं जहाँ पर स्ट्रॉन्ग बाई मतलब ये पॉजिटिव क्लोज होते हुए नजर आए हैं, जो कि आप देख रहे हैं कि दो दो तीन तीन रुपए चार चार रुपए कुछ पैसों के स्टॉक्स है, ओके, उन्हें छोड़ के, ओके, उन्हें छोड़ के यहाँ पर ऐसा कोई स्टॉक्स नहीं है जहाँ पर आपको पॉजिटिव सिग्नल दिखाई दे। तो मैं आपको एक आइडिया दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप जाएंगे, ओके, तो यहाँ पर आपको पता चलेगा कि जितने भी अच्छी अच्छी कंपनीज है जो जहाँ पर लोग इन्वेस्ट करना चाहते हैं, ओके, उनमें अगर आप यहाँ पर देखोगे तो मोस्टली जितनी भी अच्छी कंपनी है वहाँ पर स्ट्रॉन्ग सेल ही लिखा आ रहा होगा। यहाँ पर आप देखेंगे जितनी भी कंपनीज है वहाँ पर स्ट्रॉन्ग सेल लिखा रहा है। क्यों लिखा रहा है? क्योंकि ये सारे के सारे स्टॉक्स यहाँ पर गिरते हुए नजर आए और मोस्ट ऑफ द स्टॉक्स आप यहाँ पर चूज करेंगे तो आपको पता चलेगा किसी ने 20 डीएमए को तोड़ दिया, किसी ने 200 डीएमए को तोड़ दिया और बहुत बुरी तरह से यहाँ पर पिटाई होती हुई नजर आई है मार्केट में। ओके, तो क्या करना चाहिए एग्जैक्टली और कहाँ पर हमें यहाँ पर ये मार्केट रुकती हुई नजर आती है, तो उसी चीज से रिलेटेड हम क्या करने वाले हैं इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो लास्ट तक वीडियो में बने रहिएगा ताकि आपको आइडिया आए। बट उससे पहले सबसे पहले तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को हिट ऑल के नोटिफिकेशन को, और इस वीडियो को लाइक करिए क्योंकि इसमें बहुत इंपॉर्टेंट चीजें ऐसी ऐसी बताने वाला हूं मैं जहां पर आपको लगेगा कि हाँ शायद मार्केट यहाँ पर कूल ऑफ हो गई है। और हमने एक कोर्स लॉन्च किया है जहां पर double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven दोनों नंबर पे कांटेक्ट करके आप हमारे इस कोर्स से रिलेटेड जानकारी ले सकते हैं। ओके, सबसे सस्ता सबसे अच्छा जहाँ पर फंडामेंटल टेक्निकल बहुत सारी चीजें सिखाई जाती है। आपको पता चलेगा कि क्यों शेयर यहाँ पर भागे जाते हैं, ओके, कि क्यों शेयर यहाँ पर गिरते हुए नजर आते हैं, क्या हमारी रिस्क मैनेजमेंट होना चाहिए, वो सब चीज से रिलेटेड हम यहाँ पर बात करने वाले हैं। तो ज्वाइन कर लीजिए। बाकी व्हाट्सएप ग्रुप भी कोई ज्वाइन करना चाहता है तो व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करिए। ओके, कुछ चार्जेस है उसके, बट उस व्हाट्सएप ग्रुप का आपको फायदा होता हुआ नजर आएगा, आपकी सारी क्वेरी सॉल्व की जाएगी। ये सबसे पहली मैटर बात तो करती है। तो ये एक एक करके हम क्या करने वाले हैं, हम यहाँ पर बात करने वाले हैं स्टॉक्स से रिलेटेड। ओके, हम बात करने वाले हैं सॉरी इंडेक्सेस से रिलेटेड कि क्या यहाँ पर मार्केट में चलता हुआ नजर आता है। सबसे पहले हम अमेरिकन बाजार से लेके चलेंगे कि अमेरिकन बाजार में यहाँ पर ऐसा क्या हुआ है कि अ, अमेरिकन बाजार तो भागते हैं बट अपने बाजार यहाँ पर गिरते हुए नजर आते हैं। ओके, और कुछ डेटा और हम यहाँ पर निकाल लेते हैं, क्या वो डेटा हमें, हमें डराते हुए नजर आते हैं, तो वो कुछ डेटा आपको यहाँ पर पता चलेगा कि एग्जैक्टली हमें क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए।
<clears throat> तो ये डेटा है, okay, F I D I का डेटा है कुछ दिनों का, वो हम यहाँ पर निकाल लेते हैं ताकि हमें एक आइडिया लगता हुआ दिखाई दे। यहाँ पर आपको पता चलेगा कि जो डी I Is है लगभग बीस हजार करोड़ के आसपास, उन्नीस हजार करोड़ खरीद चुके हैं। डी एफ I ने यहाँ पर इस महीने में लगभग आठ हजार चार सौ करोड़, लगभग वन बिलियन डॉलर के आसपास यहाँ पर निकाल लिया है। यहाँ पर आप देखेंगे उनकी जो बिकवाली है वो थोड़ी थोड़ी सी ही है, ज़्यादा कोई बिकवाली नहीं है। ओके, बट इसके अगेंस्ट में जो हमारे डी I की जो खरीदारी है वो अच्छी खासी है, तो मतलब डी I अभी भी खरीद रहे हैं और एफ I थोड़ा बहुत उन्होंने यहाँ पर स्टार्टिंग में खरीदा था, फिर उसके बाद यहाँ पर लगातार उनका बेचना ही चालू है, जिस वजह से मार्केट यहाँ पर गिरती हुई नजर आ रही है। तो ये एक एक्टिविटी है जो आपको यहाँ पर पता होनी चाहिए। तो ज्यादा यहाँ पर ना तो वो खरीद रहे ना ही ज्यादा यहाँ पर बेच रहे, वरना उनका कभी-कभी तो होता था कि एक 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 बिलियन डॉलर यहाँ पर डेली निकाल लिया करते थे। अब बात करते हैं यहाँ पर मार्केट से रिलेटेड, तो एक बार मार्केट देख लेते हैं। देखिए अमेरिकन बाजार कल भी यहाँ पर लगभग पॉइंट फाइव थ्री परसेंट यहाँ पर बंद होता हुआ नजर आया है। उनके लिए ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। क्यों इंपॉर्टेंट पॉइंट है? क्योंकि ये 200 DMA पे बार बार यहाँ पर सपोर्ट लेता हुआ नजर आ रहा है। ओके, यहाँ पर देखिए यहाँ से गिरने की कोशिश नहीं कर रहा, चीजें ऊपर जा रही है फिर नीचे आ रही है, कभी ऊपर चला जाता है कभी नीचे आ जाता है, तो इस तरीके की यहाँ पर चीजें होती हुई नजर आ रही है। तो ये एक बेहतरीन सपोर्ट है और मुझे नहीं लगता यहाँ पर गिरने वाला है और ज्यादा। जो नेगेटिव न्यूज थी, जो भी कुछ था वो यहाँ पर गिर हो चुका है। अब चीजें यहाँ से ऊपर जाने वाली है। ओके, यहाँ से जिस दिन यहाँ पर ये पर्टिकुलर रेंज को यहाँ पर इसने तोड़ा, सीधे यहाँ पर जैसे हमारा निफ्टी ऊपर गया था सेम एज it is यहाँ पर जाएगा। और जैसे मैं हमेशा कहता हूँ लगातार गिरावट नहीं होती, लगातार चीजें यहाँ पर भागती भी नहीं है। तो यहाँ पर भागी है, एक जंप था, इसके बाद थोड़ी सी गिरावट रिट्रेसमेंट जिसे कहते हैं, फिर दोबारा भागता हुआ नजर आएगा। ओके, इसके अलावा हम नैस्डैक से रिलेटेड बातें कर लेते हैं कि नैस्डैक में एक्चुअली क्या चलता हुआ नजर आ रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं नैस्डैक अभी भी यहाँ पर नेगेटिव ही है। ओके, नेगेटिव सिग्नल यहाँ पर दिखा रहा है, negative signal in the sense कि यहाँ पर किसी भी तरीके की कोई हरकत यहाँ पर दिखाई नहीं दे रही है। एक बेहतरीन सपोर्ट के आसपास है, अगर ये सपोर्ट तोड़ता है तो चीजें थोड़ी सी और गिर सकती है, बट मुझे लगता नहीं है। क्यों? क्योंकि अब जब मार्केट ऊपर जाना है तो धीरे धीरे करके ये चीजें भी यहाँ पर ऊपर जाती हुई नजर आएगी। अब बात करते हैं हम अपने मार्केट की। देखिए मार्केट से रिलेटेड बातें कर लेते हैं, NIFTY 50 से रिलेटेड बातें कर लेते हैं। NIFTY 50 में क्या चल रहा है, देखिए वो 200 DMA पे थी, यहाँ पर इसने 20 को यहाँ पर क्लोज किया। लगातार चीजें ऊपर नहीं जाती और ना ही लगातार चीजें नीचे आई थी। यहाँ पर ही जब नीचे आ रही थी यहाँ से यहाँ, तो यहाँ पर देखिए कितना टाइम लिया और उस बीच में कितनी बार यहाँ पर बड़े बड़े यहाँ पर जंप देखे गए हैं वो आप देख सकते हैं। इसी तरीके से जब यहाँ पर चीजें ऊपर जा रही है तो यहाँ पर ऐसा नहीं होगा कि सीधे ऊपर जाएगी मार्केट। यहाँ से देखिए ऊपर गई, एक जब एक गिरावट यहाँ पर थी, फिर ऊपर गई, फिर एक गिरावट यहाँ पर एक बड़ी गिरावट थी, फिर ऊपर गई, फिर ये गिरावट है। ओके, सपोर्ट कहाँ नजर आता है, जो ये है, जो ये पर्टिकुलर लाइन है, ओके, जहाँ पर मार्केट क्लोज हुई है, ये एक बेहतरीन सपोर्ट है। सबसे पहली बात तो यही है।
ठीक है। अगर यहाँ से गिर भी जाता है तो देखिए ये लाइन है ना जो, ये काफी क्रूशियल लाइन है 17,433, तो यहाँ तक भी मार्केट आ सकता है अगर कोई नेगेटिव न्यूज आती है तो। और यहाँ पर कोरोना ये वो वैसी न्यूज आती हुई दिखाई दे रही है, और प्लस में यहाँ पर क्या है टू हंड्रेड ई एम ए, तो यहाँ पर क्या है आपको चीजें बार बार सपोर्ट करके एक रेंज में यहाँ पर घूमती हुई दिखाई दे सकती है, चीजें यहाँ तक आ सकती है, कोई यहाँ पर डाउट वाली बात नहीं है। स्टॉक्स जितने गिरने थे अच्छे खासे तरीके से यहाँ पर क्रैश हो चुके हैं, वेट करिए कूल ऑफ होने का, ओके, चीजें दोबारा यहाँ पर ऊपर जाती हुई दिखाई देगी। एक सपोर्ट है, अगर ये सपोर्ट टूटता है तो सीधे यहाँ पर 17,400 का जो लेवल है चार सौ, four, seventeen thousand four forty four का, इसे यहाँ पर रखिएगा, ओके। और माइट भी अगर ये लेवल भी टूटा तो फिर यहाँ पर सीधे यहाँ पर सोलह हजार सात सौ अस्सी तक यहाँ पर चीजें आ सकती है, बट मुझे नहीं लगता इतनी ज्यादा गिरावट होने वाली है। क्यों? क्योंकि डो जोन्स मुझे ऊपर जाता हुआ दिखाई देता है। यहाँ पर जो सेंटर रैली की बात कर रहे थे, सेंटर रैली नहीं आई, जो गिरावट होनी थी वो गिरावट हो ली है, ओके। अब मैं यहाँ पर पॉजिटिव हूँ। क्यों पॉजिटिव हूँ? क्योंकि यहाँ पर जितने भी इंडाइसेस है वो इसी तरीके का बिहेव कर रहे हैं, जो मैं अभी आपको और भी दिखाऊंगा। और यहाँ पर देखिए निफ्टी बैंक, निफ्टी बैंक ने का एक सपोर्ट था, ओके, वो सपोर्ट निफ्टी बैंक ने यहाँ पर तोड़ दिया है। अब क्या, अब यहाँ पर एक सपोर्ट तो ये लाइन जो दिखाई देती है यहाँ पर दिखाई दे रहा है, प्लस में एक सपोर्ट मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। अगर यहाँ पर होल्ड कर जाता है ठीक है, अदरवाइज चीजें यहाँ पर बिगड़ सकती है और दोबारा ये उनतालीस हजार, उसके बाद अड़तीस हजार और यहाँ तक भी आने की पूरे चांसेस है, आ सकती है, कोई बड़ी बात नहीं है। और क्यों? क्योंकि एक बड़ी जंप यहाँ पर देखी गई थी, आपने देखे थे किस तरीके से एक एक महीने में पैसे सौ सौ डेढ़ सौ डेढ़ सौ परसेंट यहाँ पर पीएसयू बैंक्स भागते हुए नजर आ रहे थे। अब बात करते हैं यहाँ पर निफ्टी SMALLCAP की। निफ्टी SMALLCAP में हम देख लेते हैं। <clears throat> तो यहाँ पर देखिए Nifty small cap, Nifty small cap पहली बात तो ऑल टाइम हाई इसने टच ही नहीं किया, ऊपर गई, ऊपर जाने के बाद एक गिरावट हुई, फिर ऊपर गया, फिर गिरावट हुई। ये इसे क्या कहते हैं, इसे एक पैरेलल चैनल कहते हैं। यहाँ पर आप देख भी रहे हैं कि मार्केट यहाँ पर बंद होती हुई दिखाई दी और कहाँ पर बंद होती हुई दिखाई दी। ये जो यहाँ पर लेवल है, ओके, यहाँ पर जो इसका सपोर्ट था उसी सपोर्ट के आसपास अगर यहाँ से चीजें गिरती है तो चीजें थोड़ी सी और नीचे आ जा सकती है आठ हजार आठ सौ चौसठ के आसपास, बट मुझे लगता नहीं है। क्यों? क्योंकि ये एक रेंज है, ओके, इसे इक्वल चैनल्स कहते हैं, ओके, उसमें ये घूमता हुआ नजर आ रहा है। और ये किस तरीके से बिहेव करता है, ये इस तरीके से बिहेव करता है, एक जंप दिखाई देती है, फिर एक पैरेलल चैनल बनता हुआ दिखाई देता है, फिर उसके बाद चीजें दोबारा ऊपर जाती हुई दिखाई देती है। कभी-कभी रिवर्स भी हो जाती है, नीचे भी आ जाती है। तो हमें यहाँ पर दोनों तरफ से ध्यान देना है। अगर मार्केट में और गिरावट हुई तो चीजें और नीचे आ सकती है, बट मार्केट में गिरावट नहीं हुई तो यही चीजें दोबारा रिवर्स होके दोबारा ऊपर जाती हुई दिखाई देगी। और यहाँ पर जब तक ये दस हजार एक का लेवल क्रॉस नहीं कर रहा, तब तक यहाँ पर SMALLCAP में तेजी मत मानिएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर ग्यारह हजार का लेवल फिर उसके बाद आना है और नीचे का लेवल यहाँ पर ये है, तो ये इस रेंज के बीच में यहाँ पर क्या कर रहा है, ट्रेड कर रहा है। ऊपर दस हजार एक सौ बासठ, नीचे नौ हजार एक सौ इक्कीस, मतलब एक हजार पॉइंट के बीच में यहाँ पर ये डील करता हुआ नजर आ रहा है। अब बात करते हैं यहाँ पर निफ्टी MIDCAP की। तो निफ्टी MIDCAP यहाँ पर देख सकते हैं किस तरीके से बिहेव कर रहा है। सेम एज इट इज यहाँ पर निफ्टी MIDCAP भी यहाँ पर क्या करता हुआ नजर आ रहा है, बिहेव करता हुआ नजर आ रहा है। जो यहाँ पर इसकी जो क्लोजिंग है वो भी एक बेहतरीन सपोर्ट के आसपास ही क्लोज होता हुआ यहाँ पर मार्केट में ये दिखाई दिया है। और थोड़ा सा नीचे अगर मैं ले लूँ तो यहाँ पर देखिए ये है इसका सपोर्ट, चीजें गिर चुकी है, चीजें यहाँ पर दिखाई दे रही है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। अगेन सेम यहाँ पर ऊपर गई, ओके, यहाँ पर एक चैनल है, उस चैनल में ये क्या कर रहा है, यहाँ पर घूमता हुआ नजर आ रहा है, कंसोलिडेट करता हुआ नजर आ रहा है। जैसे स्टॉक्स गिरते हैं फिर एक रेंज में कंसोलिडेट करते हैं और उसके बाद चीजें यहाँ पर कंसोलिडेट करने का मोस्ट चांसेस होते हैं, जब चीजें नीचे से आती है तो ऊपर जाती हुई दिखाई देती है, तो शायद ये ऊपर जाने के चांसेस है। यहाँ पर वेट करिए, जैसे ही ये पर्टिकुलर इस लेवल को क्रॉस करेगा चीजें ऊपर जाती हुई दिखाई देगी, अदरवाइज यहाँ पर ये इसके लिए सपोर्ट का काम करती हुई दिखाई देगी। तो निफ्टी MIDCAP शायद थोड़ी बहुत गिरावट मार्केट में और हो सकती है, बट मैं यहाँ से पॉजिटिव हूँ कि यहाँ पर मार्केट और ऊपर जा, जाती हुई दिखाई देगी जब ये लेवल टूटेंगे। और याद रखिए 2023 में ऐसा नहीं होने वाला, 2023 में चीजें ऊपर और अच्छी होने वाली है। बाकी रही कोरोना से रिलेटेड न्यूज, तो कोरोना से रिलेटेड आपको मुझे नहीं लगता किसी भी तरीके से डरने की जरूरत है। ना तो इस बार यहाँ पर उस तरीके से वायरस फैलने वाला है और ना ही क्या कहते हैं लॉकडाउन होने वाले हैं, तो डरने वाली बात नहीं है। बाकी ये न्यूज़ देख सकते हैं कि corona case in increase more than three thousand active cases, वो पहले भी थे। Corona does not go to BJP rallies comes to बाहर, तो जो भी है यहाँ पर ओके, टेस्ट वगैरह से रिलेटेड है कि कोई फ्लाइट्स वगैरह आएगी तो वहाँ पर टेस्ट होते हुए दिखाई देंगे, वो एक पॉजिटिव सिग्नल है कि यहाँ पर देश में कोरोना फैलने नहीं देना है। बाकी आप लोग भी मास्क वगैरह यूज करिए, मार्केट कहीं नहीं जाने वाले, थोड़ी बहुत गिरेगी तो वो गिरेगी, बट दोबारा मार्केट कम बैक करती हुई नजर आएगी। और इस बार जो कम बैक करेगी याद रखिए ऊपर जाती हुई नजर आएगी। डरने की जरूरत चाइना के को है, और चाइना से जो प्रॉब्लम आ रही है बहुत सारे स्टॉक्स यहाँ पर वो रैली करते हुए दिखाई देंगे, जैसे कि क्योंकि प्रॉब्लम होगी केमिकल से रिलेटेड प्रॉब्लम होगी, यहाँ पर लॉजिस्टिक्स से रिलेटेड, तो दोबारा वो स्टॉक्स यहाँ पर भागते हुए नजर आएंगे। उन स्टॉक्स की तरफ आपको क्या करना है, ध्यान देना है। तो वीडियो अच्छी लगे लाइक कमेंट शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करना है। डरने वाली बात नहीं है, मार्केट का रूल है, मार्केट कभी नीचे कभी ऊपर इस तरीके से चलती है, बट जो गिरावट होनी थी वो हो गई। अब यहाँ पर एक कंसोलिडेशन के बाद चीजें ऊपर जाती हुई दिखाई देगी। क्यों? क्योंकि ये एक बेहतरीन सपोर्ट है। इस सपोर्ट को जब तक नहीं तोड़ रहे मार्केट अच्छे तरीके से रुक नहीं जाता तब तक यहाँ पर आपको यहाँ पर तेजी नहीं करनी, बट एक बार यहाँ पर टिका तो याद रखिए और ऊपर जाता हुआ दिखाई देगा। तो वीडियो अच्छी लगे लाइक कमेंट शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस कोर्स को ज्वाइन कर लीजिए, व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करिए, जहां पर चीजें आपको आपकी क्वेरी सॉल्व की जाएगी। जो डर लग रहा है आपको स्टॉक से रिलेटेड वो आप मुझसे क्वेश्चन पूछ सकेंगे और यहाँ पर आपको एक पर्टिकुलर आंसर दिए जाएंगे। So thank you so much, God bless.